दोस्तों इन्फिनिक्स ने अपने एक और न्यू हेंसेट लॉंज कर दिया जिसका नाम है इन्फिनिक्स S5 Pro जो के पिछले वेरियंट याने की जो पिछला जो हेंसेट लॉंज ता वो इन्फिनिक्स और डेट जो काफी popular रहा और सेल में काफी स्पीट से बेगा और इसमें आपको कम प्राइज में काफी ज्यादा चीजे स्टोरेज सभी चीजे दी गई और काफी पसंद भी किया गया और इस साल इंफिनिक्स ने एक और अपना बजट के डिगरी कही एंज़ेड लॉंच किया जिसका नाम है इंफिनिक्स S 5 प्रो जो कि यह काफी पिछले एंट सेट के मुकाबले में काफी इंप्रूमेंट किया गया सबी चीजों में तो चली जानते है कि क्या क्या इंप्रूमेंट किया गया है और क्या है इसकी प्राइस तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते इसके डिस्प्ले की तो इस बार डिसप्ले दिया गया है इसमें भी इंप्रूमेंट किया गया है Six point three इंच का full HD प्लास दिया दोस्तों पिछले जदने भी इंपनेक्स के तो सरिस्टी विख़्ी प्लास के डिस्प्ले थे इस बार पूल के दाइछ glorने में यहांनि की इसे में आपको लिए डिस्पली देखने मिलेगा नौश नहीए और इसका जू कोन है Rņ टिस्पले ब्सक्रून कि अब और आपको ग्रैस कोने में माद़ ही भेटिया और इसी तरह से दोस्तों इसके अगर बैटरी की बात की जाए तो इसमें बैटरी जो दी गई हो 4000 एमेच की बैटरी दी गई है जिसके साथ में 10 वाट का चारजर भी आपको देखनों मिलेगा और जो इसकी दोस्तों प्राइज रहने वाली हो 9999 चार्ज भी रहें 64 इंटरनल स्टोरिज के साथ हैंने 464 एकी वेरें में लाउंच हुआ है और इसमें इस बार केमरे में भी इंप्रूमेंट किया गया है और इसका जो में हाइलाइट है दोस्तों है वह पॉप आप क्योंकि इस प्राइस पर अभी तक कैसी भी कंपानी में पॉप अप सेल्फी नहीं दी गई है दोस्तों और काफी सेल्फी जो 48 Megapixel का rear camera दिया गया है और बागी की दो हैं दो जो sensor है वो लो light के लिए और depth के लिए 2 Megapixel प्लस 2 Megapixel तो इस बार ट्रिपर रियार camera है 48 Megapixel के साथ और फ्रंट सोला का पॉप अप सेल भी योकि इस प्राइस पर किसी भी कंपणी में नहीं है और इस बार काफी मतलब सुदार किया गया फुल एच्ड यह लेकिन इसमें वाइड वाइड वान का सपूर्ट नहीं है यह सकता आगे अपडेड में आपको लवन का भी सपूर्ट मिलें क्योंकि डिस्प्ले जो है तो फुल एच्ड प्लस की तो दोस्तों इस बार इंफिनिक्स ने फिर एक और कमाल किया है कि कम प्राइस में आपको ओप अप सेल्फी 48 Megapixel का कैमरा लेकिन इसके यह शो नहीं है कि 48 Megapixel का जो कैमरा है को उसमें सेंसर कैमरा कौन सा सूनी है मीडिया डैग है या सैमसंग है कुछ भी इसके बारे में डिटेल नहीं है तो फिर भी दोस्तों इसके डिस्प्ले और कैमरा काफी अच्छी क्वालिटी का निकल कर आएंगा और इसकी प्राइस भी काफी कम रखी गही है और इसका डिस्प्ले पॉप अप बैटरी सभी ची दिन में 100-500 बार भी आप इसे यूज करते हैं तो इसमें कोई भी दिक्कत आपको सालों तक के नहीं आने वाली पॉप अप सेल्पी कैमरे में और इसमें और फीचर बहुत अच्छा दिया गया दोस्तों कि जब आपका हैंसेट अगर पॉप अप सेल्पी ओन है और इंसेट सब्सक्राइब करते हैं यह किसी ने मैसेज डिलेट कर दिया आप नहीं पढ़ बाते तो इसमें इन बिल्ट दिया गया है आप पढ़ पाएंगे इस न्यू फीचर के जरिए इंपिनिक्स के यह आपके वाटसब में जो भी मैसेज डिलेट कर देता है तो आप पढ़ सकते ह आई फीचर के साथ मेरे कैमरा आपको बहुत सी चीज़ेस के अंदर मिलेंगे डिटियस साराउंड है इसमें साउंड कॉलिटी और भी कई चीज़ें आपको इंपिनिक्स के स्वाइब प्रो में जिसकी पहली सहल 13 मार्च को है दोस्तों जो के फिलिप कार्ड पर फ्लब झाल से